नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। ये हमारा पॉलिटी का सेवेंटी नंबर का लेक्चर है। इससे पहले लेक्चर में हमने हमारा जो आठ नंबर का यूनिट है जिसका नाम है Non Constitutional Bodies, उसका आठ नंबर का जो चैप्टर था, आठ नंबर की यूनिट का आठ नंबर का जो चैप्टर था जिसका नाम था सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, इसको हमने ख़त्म कर दिया था। और आज के लेक्चर में हम हमारा ये जो आठ नंबर का यूनिट है Indian Polity का जिसका नाम है Non Constitutional Bodies, उसका लास्ट चैप्टर देखने वाले हैं, जिसका नाम है लोक आयुक्त एंड Lokpal. यहाँ पे देखिए Lokpal and Lokayukta, ये जो वर्ड है ये आपने काफ़ी बार न्यूज़ में देखा होगा। अन्ना हजारे, अन्ना हजारे ने जो दो हज़ार ग्यारह में जो आंदोलन किया था वो इसी Lokpal के लिए किया था। अन्ना हजारे के आंदोलन के बाद हमारे देश में Lokpal बना था और लोक आयुक्त भी बना था। एक्चुअली ये पहले से मौजूद थे पर ये एक्टिव नहीं थे, पर इसलिए जो हमारे अभी दिल्ली के जो सीएम है अरविंद केजरीवाल जी और अन्ना हजारे, इन लोगों ने मिलकर एक बहुत बड़ा आंदोलन किया था दो हज़ार ग्यारह में, जन यहाँ पे जंतर मंतर जो है दिल्ली में वहाँ पे। और उस आंदोलन के बाद Lokpal और Lokayukta ये जो ऑफिसेस है ये एक्टिव हो गए थे और ये चालू हो गए थे हमारे देश में। अब Lokpal और Lokayukta ये क्या है और इसके लिए अन्ना हजारे, केजरीवाल ऐसे बड़े बड़े लोगों ने क्यों आंदोलन किया था, तो वो आज के लेक्चर में हमें देखना है। समझ गया? तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट और कई सारे स्टेट गवर्नमेंट्स हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में अलग अलग मिनिस्टर्स होते हैं, सेक्रेटरी होते हैं और बड़े बड़े पद पे बड़े बड़े लोग काम करते हैं। अब आपने काफ़ी बार सुना होगा और आप इस चीज़ से एकदम परिचित होंगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट में काफ़ी बड़े लेवल पे स्कैम्स होते हैं, घोटाला, धांधलेबाजी, करप्शन, जैसे टू जी स्कैम आपने सुना होगा, टू जी घोटाला कितने हज़ार करोड़ का घोटाला हुआ था। क्यों हुआ था? क्योंकि देखो मिनिस्टर से लेके ऑफिसर सब लोग इसमें इन्वॉल्व थे। अभी डायरेक्ट मिनिस्टर तो इन्वॉल्व नहीं होगा ना अकेला, बाकी फाइल तो नीचे से गई होंगी ना, तो सबने इसमें सब लोगों ने थोड़े थोड़े पैसे खाए होंगे, इसलिए तो इतना बड़ा घोटाला हुआ। तो ऐसे हर एक स्टेट गवर्नमेंट में और सेंट्रल गवर्नमेंट में अलग अलग मिनिस्ट्री में बहुत बड़े बड़े धांधलेबाजी होती है, बहुत बड़े लेवल पे करप्शन होता है। तो इस करप्शन को रोकने के लिए, इस करप्शन को कैसे रोका जाए, तो उसके लिए ये अन्ना आंदोलन जो हुआ था, ये जन, इसमें जंतर मंतर में इंडिया अगेंस्ट करप्शन मूवमेंट चली थी दो हज़ार ग्यारह में। हमारे देश में बहुत बड़ी करप्शन एक मूवमेंट चली थी जो एक बहुत ही बड़ी प्रोटेस्ट थी जिसका नाम था इंडिया अगेंस्ट करप्शन। वहाँ पे लोग अनशन पे बैठे थे और उन्होंने Lokpal और Lokayukta ये जो ऑफिस है इसकी डिमांड की थी। अब समझ गए, Lokpal और Lokayukta ये जो दो ऑफिस हैं, ये सेंट्रल लेवल पे Lokpal और स्टेट लेवल पे Lokayukta, ये ऑफिस मतलब इनका काम है कि सेंट्रल लेवल पे जो Lokpal, Lokpal का काम है अलग अलग जो मिनिस्ट्रीज है और सेक्रेटरीट है, अलग अलग सेक्रेटरी लेवल के जो लोग हैं, कैबिनेट सेक्रेटरी या उनके सेक्रेटरीट है, मतलब उनके जो ऑफिस है या मिनिस्टर्स हैं, इन पे निगरानी रखा जाए, इनको क्रॉस चेक किया जाए और इनके द्वारा कोई करप्शन हो रहा है तो उसको प्रिवेंट किया जाए, ये काम है Lokpal का। या कोई पकड़ा जाए तो उसको सजा दी जाए। और Lokayukta का जो काम है ये सेंट्रल लेवल से स्टेट लेवल पे, स्टेट लेवल पे सेम काम, मिनिस्ट्रीज, मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, इनके ऊपर निगरानी रखी जाए और ये कहीं करप्शन तो नहीं कर रही वो देखा जाए। तो इस तरीके से Lokpal और Lokayukta ये दो डिपार्टमेंट हमारे देश में काम करते हैं, बराबर।
अब आगे देखते हैं कि चलो Lokpal और Lokayukta हमने तो, हमने तो देख लिया कि ये कैसे आए, इनका फंक्शनिंग क्या है, ये सेंट्रल और State लेवल पे करप्शन को रोकने के लिए काम करते हैं। तो ये आने से पहले कुछ था ही नहीं, मतलब इससे पहले कुछ नहीं था क्या कि करप्शन कैसे रोका जाता होगा? ऐसे थोड़ी होगा कि जब से हमें आज़ादी मिली 1947 से और हमारा देश एक्टिवली काम मतलब काम करने लगा 1950 से, Constitution को हमने अडॉप्ट किया और वहाँ से हमारा अलग अलग मतलब सही से एकदम सोवरियन इंडिपेंडेंट देश, देश काम कर रहा है 1950 से, 51 से, समझ रहे, Constitution बनने के बाद। तो तब से हमारे देश में कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं क्या जिससे करप्शन को रोका जाए, या अभी जस्ट Lokpal और Lokayukta है उससे पहले कुछ नहीं था क्या? देखो उससे पहले भी था, मतलब उससे पहले भी था, बट प्रॉब्लम क्या थी उसमें ना लूप होल्स थी। लूप होल्स मतलब क्या होता है कि उधर लॉ तो थे, कानून तो थे, बट प्रॉब्लम ये हो जाता था कि लोग उसके अंदर लूप होल्स होते हैं, उस लूप होल का फ़ायदा उठाते थे। तो कौन से कौन से ऐसे कानून थे यहाँ पे देखो, पब्लिक सर्वेंट इंक्वायरी एक्ट 1850 ये अंग्रेजों ने लाया था। 1860 में इंडियन पिनल कोड आईपीसी, हम बोलते हैं ना आईपीसी की धारा, इस धारा के तहत इसको ये सजा देंगे वो सजा देंगे, तो ये आईपीसी की धारा 1860 में अंग्रेज लेके आए थे। उसके बाद स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट ये 1941 में अंग्रेज लाए थे और उसी को एक्सटेंड करके दिल्ली पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट लाए थे अंग्रेज, समझ गए। उसके बाद प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट ये इंडियन हमारा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो लेके आई थी 1988 में prevention of corruption act, corruption को रोकने के लिए। उसके बाद यहाँ पे देखो कमीशन ऑफ इंक्वायरी 1952 ये भी आया था against political leader and eminent public man, जो बड़े बड़े लोग हैं उनके खिलाफ अगर इंक्वायरी होती तो उसके लिए आए थे। All India services conduct rules 1968, central civil services conduct rules 1964, railway services conduct rules 1966, vigilance organisation in ministries department attached and subordinate officers to public undertaking, और उसके बाद central bureau of investigation 1963, ये हमने देखा था प्रीवियस लेक्चर में। सीबीआई, सीबीआई का भी काम है करप्शन को रोकना, हमने देखा था उसके अंदर 7 विंग्स थे, तो उसमें की एक जो विंग थी वो करप्शन को रोकती थी, anti corruption branch of CBI. उसके बाद सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, ये भी हमने देखा था। सीवीसी जो देखा था हमने, हमने ये भी एक नॉन Constitutional Bodies है, ये भी करप्शन को रोकती है। उसके बाद स्टेट विजिलेंस कमीशन, ये भी हमने देखा था, ये भी State लेवल पे करप्शन को रोकती है। उसके बाद anti corruption bureau in states, देखो ये जो है एसीबी एंटी करप्शन ब्यूरो, ये का-, काफ़ी सुर्खियों में आई थी 2015 में, जब दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी थी तो दिल्ली के जो सीएम है अरविंद केजरीवाल जी, उन्होंने इस एसीबी का एंटी करप्शन ब्यूरो का यूज़ करके काफ़ी करप्शन रोक दिया था दिल्ली में, मतलब ना करप्शन डायरेक्ट जीरो हो गया था ऑलमोस्ट। क्यों? क्योंकि उन्होंने एसीबी को डायरेक्ट बोल दिया था कि अगर कोई करप्शन पैसे मांगता है आपसे, आप हमें संपर्क करो, हम उसका पूरा ज़िंदगी तबाह कर देंगे। इन्होंने इतने लोगों को घर बिठा दिया था, डायरेक्ट सस्पेंड कर दिया था, पर बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट इंटरफेयर किया और उसको ये पावर उनसे छीन ली एसीबी वाली, समझ गए। तब ये बहुत सुर्खी में आई थी anti corruption bureau of in state. उसके बाद Lokayukta, ये जो Lokayukta हम बोल रहे हैं ना अभी जो पढ़ने वाले हैं आज के लेक्चर में, ये भी हमारे संविधान में डाला हुआ था पहले से, पर ये फंक्शन नहीं था, काम नहीं कर रहा था सही से। डिविजनल, डिविजनल विजिलेंस बोर्ड ये था। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस ऑफिसर, और उसके बाद national consumer dispute resolve commission, commission, मतलब ये जो हम बोलते हैं ना National consumer dispute redressal commission, आप टीवी में देखते होंगे ऐड, वहाँ पे देखते हैं कि कोई किराना स्टोर होता है या कोई दुकानदार होता है, शॉप होता है, वहाँ पे लिखा होता है जागो ग्राहक जागो। तो जागो ग्राहक जागो, जो लोग कंप्लेंट करते हैं ना जागो ग्राहक जागो के तहत कि हमारे साथ ये धोखा हुआ है, ये प्रोडक्ट सही नहीं, तो वो इसी कंज्यूमर इसके अंदर आते हैं। उसके बाद national commission for SC, national commission for ST, supreme court, high courts in state, administrative tribunal, director, directorate of public grievances in central cabinet, parliament and its committee, ये सारे सारी चीज़ें थी ना, ये ऑलरेडी अवेलेबल थी हमारे देश में करप्शन को रोकने के लिए, बट ये एकदम असफल रही थी, ये सही से काम नहीं की थी, इन लोगों का फंक्शनिंग सही से नहीं था, आउटपुट नहीं आ रहा था, फिर भी हमारे देश में हाई लेवल पे करप्शन हो रहा था। सेंट्रल और State लेवल के मिनिस्ट्री और सेंट्रल गवर्नमेंट के और State लेवल के अलग अलग मिनिस्टर्स है, उनके सेक्रेटरी और उनके जो बड़े बड़े ऑफिसर्स थे उनके उनके लेवल पे, तो उसको रोकने के लिए फिर हमारे देश में लोक आयुक्त और Lokpal ये बना था। तो ये दो चीज़ें हमारे आज के लेक्चर में देखनी है। अभी तक जो पाँच मिनट फोर्टी सिक्स सेकंड में मैं जो पढ़ाया वो था बैकग्राउंड, कि हमारे देश में आपको पता होना चाहिए कि हम पढ़ क्या रहे और इससे पहले क्या था सोल्यूशन, और वाई वाई क्लियर होना चाहिए। वाई क्लियर हो तो आप कभी नहीं बोलोगे। इसका मतलब हमारे देश में इतने सारी चीज़ें थी पर वो सही से काम नहीं कर रही थी, इसलिए हमारे देश में फिलहाल लोक आयुक्त और Lokpal ये दो ऑफिस है। आगे आगे देखिए Lokpal, उसका कंपोजिशन, अभी दो चीज़ें, सबसे पहले हम Lokpal को देखते हैं। Lokpal क्या है, सबसे पहले उसका कंपोजिशन क्या है, कंपोजिशन मतलब उसमें कितने लोग काम करते हैं, उसका अपॉइंटमेंट कैसा होता है, उसका क्वालिफिकेशन क्या है। और Lokpal and Lokayukta बुलाया था 2011 में अन्ना आंदोलन के बाद, वो क्या है वो देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं Lokpal. Lokpal देखो Administrative Reforms Commission, ये कमीशन बैठा था हमारे देश में 1966 में, और 1970 में उसकी उसने रिकमेंडेशन दी थी ईआरसी कमीशन ने, Administrative Reforms Commission, इसने रिकमेंडेशन दी थी कि हमारे देश में redressal of citizens grievance, citizen के जो ग्रीवेंस है, सिटीजन के जो कंप्लेंट्स है, उसको एड्रेस करने के लिए, उसको रिड्रेस करने के लिए हमारे देश में दो special अथॉरिटी चाहिए, एक चाहिए Lokpal और एक चाहिए Lokayukta. ये रिकमेंडेशन किया था, ये सुझाव दिया था एआरसी कमीशन ने, समझ गए। तो उसके तहत देखो यहाँ पे उन्होंने बोला था कि इंस्टीट्यूशन ऑफ Ombudsman, Ombudsman मतलब क्या, Scandinavian कंट्री जो है, यूरोपियन जो कंट्री जैसे कि New Zealand में भी, हमारे देश में मगर अगर कोई गवर्नमेंट जो सिटीजन्स हैं उनको करप्शन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आता है, उनके जो अगर कोई प्रॉब्लम्स हैं, उनके कोई ग्रीवेंसेस है, उसको एड्रेस करने के लिए बाकी जैसे देशों में जो इंस्टीट्यूशन है उस तरीके से हमारे देश में भी दो इंस्टीट्यूशन होनी चाहिए, सेंट्रल लेवल पे Lokpal और State लेवल पे Lokayukta. ऐसी बात 1970 में एआरसी कमीशन ने बोली थी। तो उस रिकमेंडेशन को मानते हुए हमारे देश में Lokpal एक बनाया गया था और Lokayukta एक बनाया गया था। देखो Lokpal would deal with the complaints against the minister and secretariat at centre and state level. Centre और State लेवल पे जो अलग अलग मिनिस्टर्स है, सेक्रेटरीट है, उनके कंप्लेंट करेगा, देखेगा कौन, Lokpal.
और वो जो Lokayukta थे वो एक सेंटर पे होगा और एवरी स्टेट, एक सारे स्टेट में होगा। Deal with the complaints against the special higher officer. Specified higher official जो है, बड़े पद पे जो काम करने वाले लोग हैं, उनकी सारे सारे हर एक स्टेट में उनका सारा सारा लिखा चौटा कौन देखेगा, Lokayukta. और जो सेंट्रल और State लेवल पे जो सेक्रेटरीट है, जो मिनिस्टर है, उनकी मिनिस्ट्रीज है, उससे रिलेटेड करप्शन का कोई मैटर है तो वो Lokayukta देखोगा। ये था Lokayukta, समझ गए, सॉरी Lokpal. तो Lokpal और Lokayukta समझ गए। एआरसी कमीशन के रिकमेंडेशन पे हमारे देश के जो सिटीजन्स हैं उनको जो प्रॉब्लम्स आती है, उनके जो ग्रीवेंसेस है, करप्शन इस मतलब धांधलीबाजी ऐसी रिलेटेड है, तो उसको एड्रेस करने के लिए जो यूरोपियन कंट्रीज है उन्हीं लाइन पे उनके नक्शे कदम पे पैर रखते हुए हमारे देश में भी हम सेंट्रल गवर्नमेंट ने दो स्पेशल अथॉरिटी बनाई थी, जिसका नाम था Lokpal, जो सेंट्रल लेवल पे सेंटर के जो मिनिस्टर है और जो सेक्रेटरी है सेंटर और स्टेट के, उनके उनके करप्शन सॉरी उनके कंप्लेंट्स को डील करेगा। और हर एक स्टेट, स्टेट में जो हायर ऑफिशियल्स है स्पेसिफाइड, उनसे रिलेटेड जो कंप्लेंट्स है उनको Lokayukta डील, डील करेगा। ये था Lokpal और Lokayukta के बारे में बेसिक। अब Lokpal क्या है, देखो यहाँ पे Lokpal एक स्टैट्यूटरी बॉडी। क्यों स्टैट्यूटरी बॉडी? क्योंकि एक बिल आया था पार्लियामेंट में, हमने अभी मैंने बताया ना आपको, देखो यहाँ पे आया है 2011 में एक बिल आया था जिसका नाम था Lokpal and Lokayukta 2011। तो जो भी बॉडी एक बिल के तहत बन, बनी जाती है उसको स्टैट्यूटरी बॉडी बोलते हैं, ये हमने इससे पहले देखा था। तो Lokpal क्या है, Lokpal एक स्टैट्यूटरी बॉडी, उसमें कितने लोग हैं, एक चेयरमैन होता है और मैक्सिमम आठ मेंबर होते हैं। देखो एक चेयरमैन होता है यहाँ पे Lokpal और एक आठ मेंबर, ऐसे टोटल कितने, नौ लोग होते हैं Lokpal में। और चेयरमैन जो होता है उसका जो क्वालिफिकेशन वो क्या है, एक तो फॉर्मर सीजीआई चाहिए, वो chief justice of India, former retire हुआ हुआ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया चाहिए। और उसके जो बाकी मेंबर्स हैं, देखो चेयरमैन एक तो वो होना चाहिए कि या फॉर्मर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का एक तो फॉर्मर जज होना चाहिए या स्पेशल पर्सन होना चाहिए, कोई इवेंट होना चाहिए जिसके पास स्पेसिफिक नॉलेज है। अगर हमारे प्रेसिडेंट को ऐसा लगता है कि ये इस बंदे के पास स्पेसिफिक नॉलेज है, स्पेसिफिक एक स्पेशल पर्सन ही है, तो उसको भी क्या जा सकता है। तो जो चेयरमैन होते हैं Lokpal के जो आठ मेंबर और एक चेयरमैन होता है, तो चेयरमैन जो होता है आठ मेंबर तो आप अलग अलग फील्ड से वो बताऊंगा मैं आगे कौन से कौन से ले जाते हैं, पर जो मेन मुख्यतः चेयरमैन जो होता है वो एक तो former chief justice of India चाहिए, एक तो फॉर्मर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट चाहिए या स्पेशल पर्सन चाहिए, समझ गए। उसके बाद यहाँ पे देखो टोटल एक चेयरमैन और ऐसे आठ मेंबर कितने हो गए, नौ लोग होंगे। अब इनकी जो अपॉइंटमेंट होती है, जो Lokpal है उसकी जो अपॉइंटमेंट होती है उसके लिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं। सबसे पहले क्या है, सिलेक्शन कमेटी और दूसरी सर्च कमेटी। सिलेक्शन कमेटी मतलब क्या, इन लोग को एक अपॉइंटमेंट एक बंदा है जिसको चेयरमैन बनाएंगे और बाकी आठ लोग हुए, इनको अपॉइंटमेंट करेंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, पर इनको नाम कौन सुझाएगा, तो उसके लिए एक सिलेक्शन कमेटी होती है, समझ गए। ये कमेटी सिलेक्ट करती है कि किस किस को अपॉइंट करेंगे। अब ये सिलेक्ट कैसे करेंगी, ये एक सर्च कमेटी होती है, वो सर्च करती है, वो बोलती है ये बंदे ये, ये हमारे पास ये बीस, बीस नाम है, उसमें से ये लोग आठ नौ लोग ये सिलेक्ट कमेटी सेलेक्ट करती है, समझ गए आप। तो सिलेक्ट कमेटी में कौन होता है वो देखते हैं। देखो सिलेक्ट कमेटी में क्या होता है, Lokpal appointed by president after consultation with committee consist. देखो एक सिलेक्ट कमी, सिलेक्शन कमेटी होती है, तो Lokpal को प्रेसिडेंट द्वारा अपॉइंट किया जाता है एक सिलेक्शन कमेटी को कंसल्ट करने के बाद प्रेसिडेंट द्वारा, समझ गए, प्रेसिडेंट इस कमेटी को पूछते हैं किस किस को भाई अपॉइंट करना है, तो वो बोलते इस इसको करो, फिर उसको अपॉइंट किया जाता है। पर वो जो सिलेक्शन कमेटी होती है उसमें कौन लोग होते हैं? देखो सिलेक्शन कमेटी के एक चेयरमैन होते हैं, उनका नाम है prime minister. President, prime minister of India जो है वो सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन होते हैं। उसके बाद बाकी जो मेंबर होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या जज नॉमिनेटेड बाय हिम, खुद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो होते हैं करंट, जो अभी फिलहाल पद पे वो होते हैं। उसके बाद या तो वो खुद होते या वो किसी जज को भेजते सुप्रीम कोर्ट की। स्पीकर ऑफ लोकसभा वो होते, उसके बाद leader of opposition in Lok Sabha, Lok Sabha में लीडर ऑफ अपोजिशन वो होते, और वन इमिनेंट पर्सन। ऐसे पांच लोग मिलके डिसाइड करते हैं कि कौन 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 बंदा Lokpal बनेगा और कौन उसके बाकी आठ मेंबर बनेंगे। समझ गए? वापस बताता हूँ, चेयरमैन होते हैं prime minister of India, chief justice of India member होते हैं या एक कोई जज उनके द्वारा भेजा गया, speaker of Lok Sabha, leader of opposition of Lok Sabha और वन इमिनेंट पर्सन। अब लीडर ऑफ अपोजिशन इसलिए डाला जाता है क्योंकि देखो ऐसा नहीं, अगर लीडर ऑफ अपोजिशन डालेंगे नहीं तो गवर्नमेंट तो अपने मन मुताबिक उनके जो फेवर के लोग हैं उनको ही Lokpal बना देंगे और वो कभी करप्शन बाहर निकालेंगे नहीं, इसलिए लीडर ऑफ अपोजिशन जो है उसको भी इस कमेटी का मेंबर बनाया जाता है। समझ गए? Selection committee can veto the search committee, मतलब सिलेक्शन कमेटी जो होती है, देखो दो कमेटी, सिलेक्शन कमेटी के बाद वेटो हुई, इन्होंने कितने भी नाम दिए पचास नाम, यही डिसाइड करेंगे। सिलेक्शन कमेटी बताती कौन किसको सिलेक्ट करना है। एक और एक कमेटी होती है सर्च कमेटी, यहाँ पे देखो सर्च कमेटी में एक होता है वन चेयरमैन, एक चेयरमैन होता है, सात मेंबर होते हैं from following professional target categories. देखो टोटल आठ लोग होते हैं, सिलेक्ट सर्च कमेटी में आठ लोग होते हैं, एक होता है चेयरमैन और बाकी सात मेंबर होते हैं, और नीचे दिए हुए कैटेगरी में होते हैं। एक तो कोई वो ऐसा बंदा होता है जो जिसने एडमिनिस्ट्रेटर का काम किया होगा, दूसरा एक कोई ऐसा बंदा होगा representative of law enforcement agency जो कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी में रिप्रेजेंटेटिव होगा, या कोई एक बैंकर होगा, या कोई जुडिशियल ऑफिस ऑफिसर्स होगा, समझ गए, या कोई लीगल प्रोफेशनल होगा, या कोई इमिनेंट पर्सन होगा इन पर्सनल पब्लिक लाइफ। इतने लोग होते हैं, टोटल आठ लोग होते हैं, एक चेयरमैन। अब उसमें एक झोला ऐसा है कि ये जो आठ लोग हैं ना उसमें से पचास फिफ्टी परसेंट मतलब चार लोग तो ऐसे होने चाहिए जो एक तो एस सी कैटेगरी से होने चाहिए, या एस टी कैटेगरी से होने चाहिए, या ओबीसी कैटेगरी से होने चाहिए, या माइनॉरिटी होनी चाहिए, या वुमन होनी चाहिए। समझ गए? चार लोग तो डायरेक्ट आप किसी को भी उठा के डाल सकते हो, पर चार लोग इन कैटेगरी से बिलोंग होने चाहिए। ऐसे टोटल आठ लोग मिला के एक सर्च कमेटी होती है। उसके बाद एक सिलेक्शन कमेटी होती है जिसमें prime minister, CJI, speaker of Lok Sabha, leader of opposition of Lok Sabha, one eminent person, ऐसे मिला के एक सिलेक्ट कमेटी होती है, एक सर्च कमेटी होती है, एक सेलेक्ट कमेटी होती है। सर्च कमेटी बोलती है कि देखो हमने सर्च किया, इतने पचास लोग हैं, आप इसमें से किसी को कर सकते हैं। सिलेक्शन कमेटी बोलेंगे ये नाइन को फाइनल कर दो, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इन नाइन को अपॉइंट कर देंगे। तो Lokpal को अपॉइंट, Lokpal क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन, Lokpal क्या है? Lokpal एक स्टैट्यूटरी बॉडी। दूसरा क्वेश्चन, Lokpal को अपॉइंट कौन करता है? Lokpal को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्वारा। तीसरा क्वेश्चन, Lokpal को अपॉइंट करने के लिए जो कमेटी, सिलेक्शन कमेटी, उसमें नीचे दिए गए कौन कौन मेंबर उसके मेंबर है सिलेक्शन कमेटी के? तो प्राइम मिनिस्टर है, सीजेआई है, लीडर ऑफ अपोजिशन है, लीडर ऑफ अपोजिशन है या स्पेशल पर्सन है। समझ गए? लीडर ऑफ लोकसभा भी है, लीडर ऑफ अपोजिशन भी, और प्राइम मिनिस्टर देखो यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे एक झोल भी ऐसा है, सॉरी स्पीकर ऑफ लोकसभा है, स्पीकर ऑफ लोकसभा भी है और स्पीकर ऑफ राज्यसभा नहीं, स्पीकर ऑफ लोकसभा है और leader of opposition of Lok Sabha है। तो सारे लोग लोकसभा के, राज्यसभा से कोई नहीं, समझ इसको भूलना नहीं।
उसके बाद देखो यहाँ पे ये हमने देख लिया। उसके बाद हम देखते हैं Lokpal और Lokayukta बिल 2011। 2011 में एक बिल आया था Lokpal और Lokayukta बिल। देखो यहाँ पे इस बिल में सारा दिया गया था। देखो the bill seek to provide for the establishment of body of Lokpal for the union and Lokayukta for the state to inquire into allegations of corruption against the certain public functionaries and for the matter concerned between therewith or incidental therefore. इनका मतलब क्या है, इनका बोलना है कि इस बिल के तहत दो बॉडी बनाई जाएगी। एक बॉडी होगी Lokpal, Lokpal बॉडी जो होगी वो एक बॉडी देखो Lokpal फॉर यूनियन, एक सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए Lokpal होगी और स्टेट गवर्नमेंट के लिए Lokayukta होगी। ऐसी दो बॉडी बनाई जाएंगी। उन बॉडी का काम क्या होगा, टू इंक्वायरी, इंक्वायरी करना एलिगेशंस ऑफ करप्शन, करप्शन के जिस पे एलिगेशन लगे हुए, जिस पे करप्शन के मतलब एलिगेशन जिसको पाया गया है कि मतलब एलिगेशन मतलब क्या, जस्ट डाउट है कि इस पे इसको इसने करप्शन किया है, अगर ऐसे किसी को लगता है उस पर ऐसे एलिगेशन किसने डाले हुए, तो पब्लिक फंक्शनरीज मतलब गवर्नमेंट सर्वेंट, ऐसे लोगों को अगर लगता है किसी को कि ये बंदा है इसने करप्शन किया है, ऐसे किसी पे एलिगेशन लगते हैं, तो उसकी इंक्वायरी करने के लिए ये लोग हैं सेंट्रल लेवल पे Lokpal और State लेवल पे Lokayukta, ऐसा बोला गया है Lokpal and Lokayukta बिल 2011 में। समझ गए। उसके बाद आगे आगे देखो यहाँ पे इसके जो कुछ प्रोविजन है इस बिल की यहाँ पे दिए हुए, हमें इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, उसमें काफ़ी दिया हुआ है कि समझ रहे क्या कि क्या होगा, कितना चार्जेस होगा, मतलब किसको जेल में कितना डाला है, इस पर क्वेश्चन आता नहीं। बस उसमें क्वेश्चन देखो यहाँ पे यह दिया साइलेंट फीचर, जिस पे क्वेश्चन आता है वो फीचर से यहाँ पे टोटल देखो। पहले सबसे पहली चीज़ Lokpal जो बॉडी उसमें चेयरमैन और 8 मेंबर ऐसे टोटल 9 मेंबर होते हैं। अब 9 मेंबर में जो 50% मेंबर होंगे, मतलब 4 से लेकर 5 मेंबर होंगे, वो होने चाहिए S C, schedule caste, schedule tribe, OBC, other backward classes, minority या वुमन, ऐसे 5 कैटेगरी में से किसी एक कैटेगरी में होने चाहिए वो 4, मतलब टोटल 9 मेंबर, मतलब 5 मेंबर तो ऐसे होने, एक छोड़ो चलो चेयरमैन छोड़ो, बाकी 4 मेंबर जो है ना, 4 मेंबर इन कैटेगरी से बिलोंग होने चाहिए। 4 आप किसी को भी ले लो, इन कैटेगरी से लो या जनरल लो, पर मिनिमम 4 लोग इन कैटेगरी से होने चाहिए। एक तो उनकी जो शेड्यूल कास्ट से होनी चाहिए या शेड्यूल ट्राइब से या ओबीसी से या माइनॉरिटी होनी चाहिए वो, या वुमेन होनी चाहिए। समझ गए। ऐसे टोटल मिला के 9 नंबर मेंबर होते हैं यहाँ पे। Lokpal to consist of chairman, chairman होता है, 8 मेंबर होता है और 50% मेंबर ऐसे होने चाहिए, ये मैंने अभी बता दिया। एक सिलेक्शन, ये सारी जो हमें चीज़ें पढ़ी ना वो सारी इस बिल में लिखी हुई है कि एक सिलेक्शन कमेटी होगी, उसके चेयरपर्सन होंगे, उसके मेंबर होंगे, एक सर्च कमेटी होगी, सर्च कमेटी में जो परसेंट 50% मेंबर है वो S C, S T, O B C और माइनॉरिटी से होनी चाहिए। ये अभी फिलहाल हमने देख लिया इससे पहले, समझ गए। अब सर्च कमेटी क्या करेगी, नाम डिसाइड करेगी और लोग सिलेक्ट कमेटी उसके नाम डिसाइड करके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को देंगी और फिर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उनको अपॉइंट करेंगी। Lokpal have jurisdiction over the public functionary who is or have been the prime minister with the subject matter exclusion of some other safeguards, Minister of Union, Member of Parliament, public servant as defined under the Corruption Prevention of Corruption Act 1988 belonging to group A B C D। मतलब इनका बोलना क्या है कि ये जो जुरिडिक्शन है, Lokpal का जो दायरा है, कौन से कौन से बंदे Lokpal के अंदर आते हैं कैटेगरी में, तो उसमें प्राइम मिनिस्टर भी आते हैं, यूनियन मिनिस्टर मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्टर भी आते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो सांसद लोग हैं हमारे देश के वो भी आते हैं, और पब्लिक सर्वेंट जो गवर्नमेंट सर्वेंट है, I S, I P S, I R S, I F S, सबके सब इसके अंदर आते हैं कैटेगरी में। समझ गए। यहाँ पे देखो द फंक्शनरी ऑफ बॉडी और बोर्ड ऑफ बोर्ड और कॉर्पोरेशन और अथॉरिटी और company or society or trust or autonomous body established under the Act of Parliament or wholly or partly financed by the central government or controlled by it, functionary such a bodies organization aided by the government, annual income which is exceed amount notified by the central government, functionaries such a bodies organization in the receipt of donation from the public and their annual income exceeding the amount notified by the central government, or where such a bodies organization receive donation from any foreign source under the FCRA Act in the excess of 10 lakh रुपए पर ईयर। इनका बोलना क्या है, ऐसे सारे लोग, ऐसे सारी बॉडी अथॉरिटी ऑर्गेनाइजेशन जो कि ऑटोनोमस बॉडी, कोई ऐसी भी बॉडी हो जो अगर एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनी गई हो, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनी गई हो कोई भी बॉडी, तो उनके अंदर जो भी धांधलीबाजी होती है, करप्शन होता है, तो वो इनके जुडिक्शन में आ जाते हैं। या सेंट्रल गवर्नमेंट से कोई ऐसी बॉडी जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट से फंड मिलता है, फंक्शन मतलब समझ रहे हो, थोड़ा बहुत होली या पूरा पूरा फंड मिलता है सेंट्रल गवर्नमेंट के पैसे पे जो बॉडी काम करती है, जो ऑर्गेनाइजेशन काम करती है, या थोड़ा बहुत पैसा मिलता है, सबके सबको धो सकता है कौन, हमारा Lokpal और Lokayukta बिल। उसके बाद अदर फंक्शनरीज क्या है, देखो यहाँ पे ये तीन फंक्शनरीज तो यहाँ पे हमने देख ली थी, 1 2 3, ये तो उसका ब्रॉड ही था। अदर फंक्शंस क्या है Lokpal and Lokayukta बिल का, Lokpal to have under it an independent inquiry and prosecution wings. Prosecution wings मतलब ये करना, उनको बुलाना, उनसे इंटरोगेट, इंटरोगेट करना, लोग इंक्वायरी, इंडिपेंडेंट इंक्वायरी इनके पास, और इनके पास प्रोसिक्यूशन विंग भी। उसके बाद separation of investigation from prosecution thereby removing conflict of interest and increasing the scope of professionalism and specification. इनके पास सेपरेट इन्वेस्टिगेशन, देखो फ्रॉम प्रोसिक्यूशन, प्रोसिक्यूशन को छोड़ के सेपरेट इनके पास इन्वेस्टिगेशन है, ताकि कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट मतलब किसी के फायदे की चीज़ वहाँ पे ना होनी चाहिए, किसी को फ़ायदा पहुँचाने के लिए काम नहीं किया जाए। उसके बाद Lokpal to have power of superintendent, superintendence and directions over any investigations agency including CBI for cases refer to them by Lokpal. मतलब क्या है, Lokpal के पास पावर है कि अगर सीबीआई भी उनको अगर कोई केस रेफर करते हैं तो कोई भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जैसे सीबीआई वगैरह, वो अगर इनको पास ये केस रेफर मतलब उनका केस है तो इनको उसके ऊपर भी पावर है सर, ये डायरेक्शन भी दे सकती है और उसके ऊपर सुपरिंटेंडेंस मतलब क्या है, ये वो अपने पास भी ले सकते हैं। उसके बाद क्या पावर इनके पास, no prior sanction required for launching prosecution in the cases inquired by the Lokpal और initiated on the direction and with approval by the Lok of the Lokpal. मतलब इनको कोई प्राइवेट सैंक्शन या रिक्वायर्ड परमिशन नहीं चाहिए, डायरेक्ट जाके कहीं पे भी मतलब ये कर सकते हैं, समझ गए, इनको कोई सैंक्शन वैंक्शन की जरूरत नहीं, डायरेक्ट जाके इंक्वायरी कर सकते हैं Lokpal वाले। उसके बाद और क्या है इनके पास, 8 number point, provision for attachment and confiscation of property acquired by the corrupt means even while prosecuting is pending. मतलब कोई बंदा है जिसके ऊपर चार्जेस लगे करप्शन की और उसकी कोई प्रॉपर्टी, तो उसका केस चल रहा है, केस चल रहा है, फिर भी ये उसकी जो प्रॉपर्टी उसको अटैच कर सकते हैं, मतलब जब्त कर सकते हैं, किसी की भी प्रॉपर्टी को ये जब्त कर सकते हैं जिसके ऊपर करप्शन के चार्जेस लगे, ये पावर है Lokpal और Lokayukta बिल में। उसके बाद appointment of director of CBI to be recommendation High powered committee chaired by the prime minister, समझ रहे क्या, ये काम इनके पास। देखो अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर, सीबीआई का जो डायरेक्टर अपॉइंट होता है to be recommended on the high powered committee, ये जो सीवीसी, सीवीसी के पास जो पावर होती है, सीवीसी की कमेटी होती है, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर जो होते हैं हमारे, वो चेयरमैन होते हैं एक कमेटी के, वो कमेटी डिसाइड करती है सीबीआई का डायरेक्टर कौन होगा और वो प्राइम मिनिस्टर इसको अपॉइंट करते हैं, तो उसके ऊपर भी इनका दायरा है। Specify, specific timeline for primary inquiry, investigation and trial, इन ये टाइम देते हैं, स्पेसिफिक टाइमलाइन देते हैं कि इसके अंदर ही प्राइमरी इंक्वायरी होगी, इन्वेस्टिगेशन होगी, ट्रायल होगी। Enhancement of minimum and maximum punishment under the Prevention of Corruption Act from 6 months to 2 years and from 7 years to ten, 10 years. इनके पास पावर है कि ये किसी का जो, अ, एनहांसमेंट, जो किसी को पनिशमेंट मिली वो 6 महीने से लेकर 2 साल तक कर सकते हैं या 7 साल से लेकर 10 साल तक कर सकते हैं, जो कि प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में लिखी गई। तो इनके पास वो पावर है कि ये अपने मन मर्जी से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, एनहांसमेंट कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। Lokpal to have power to recommend transfer और suspension of public servant connected with the allegation of corruption. Allegation के पास करप्शन, करप्शन के एलिगेशन में जो धुत पाए गए हैं उन लोगों को Lokpal एक जगह से दूसरे रिकमेंड कर सकता है कि इनका ट्रांसफ़र करो या इनके सस्पेंड करो। इसका मतलब अगर कोई बंदा, कोई आईएएस अगर करप्शन में पाया जाता है, हाई लेवल करप्शन में, और अगर Lokpal उसको पकड़ता है करप्शन करते हुए, और अगर Lokpal बोलता है कि इसको अपने पद से हटा दो, सस्पेंड कर दो, तो उसको सस्पेंड भी किया जा सकता है, या उसको ट्रांसफर कर दो कहीं गढ़चिरौली, तो उसको ट्रांसफर भी किया जा सकता है। उसके बाद Lokpal empower to constitute specified number of special court. ये स्पेशल कोर्ट जो होते हैं हर जगह, उसका जो नंबर है स्पेसिफाइड कोर्ट कितने करने चाहिए, तो Lokpal के पास पावर है कि ये बोल सकता है कि सफिशिएंट नंबर, आप इतने नंबर के स्पेशल कोर्ट के गठन करो, तो वो किया जा सकता है। To provide for Lokayukta in the state और सिमिलर लाइन, Lokpal ये बिल में ये पावर है कि Lokpal के पास जितनी पावर है वही पावर स्टेट में, स्टेट लेवल पे Lokayukta दी जा सकती है लोग इस बिल के तहत, समझ गए। ये सारी सारी चीज़ें हमने देखी। तो इस तरीके से हमने Lokpal क्या होता है वो देखा, उसका कंपोजिशन क्या होता है, वन प्लस एट मेंबर होते हैं, उसका अपॉइंटमेंट कैसा होता है, एक सेलेक्ट कमेटी होती है, एक सर्च कमेटी होती है, उसमें कौन लोग होते हैं वो भी देखा। Lokpal का क्वालिफिकेशन क्या होता है वो भी हमने देखा। एक तो फॉर्मर सीजीआई चाहिए, central former chief justice of India, या वो ज-, जो फॉर्मर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट चाहिए, या स्पेशल पर्सन चाहिए, वो भी देखना। और Lokpal और Lokayukta बिल जो था 2011 का, उसमें क्या क्या प्रोविजन है, क्या क्या उसमें सारे सारे डिटेल में हमने देख लिए। तो इस तरीके से हमने Lokpal को जान लिया। अब Lokayukta तो जानते हैं, Lokayukta में हमें क्या क्या जानना है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है। लोक-, Lokayukta क्या है, उसका स्ट्रक्चरल वेरिएशन क्या है, अपॉइंटमेंट कैसी होती है, क्वालिफिकेशन क्या है, टेन्योर क्या है, ज्यूरिडिक्शन ऑफ इन्वेस्टिगेशन क्या क्या काम कर सकते हैं, उनका दायरा कितना है, कार्य क्षेत्र क्या क्या है उनका, और अदर फीचर्स, ये सारी सारी चीज़ें हमें अभी Lokayukta में देखनी। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या है, देखो यहाँ पे many state have already setup, many states have already setup the institution of Lokayukta. काफ़ी जो हमारे देश में राज्य है, वो जो राज्य सरकार है स्टेट गवर्नमेंट से, उन्हें Lokayukta का ऑफिस ऑलरेडी सेटअप किया है। The institution of Lok-, Lokayukta was establish first in Maharashtra in 1971। 1971 में सबसे पहले महाराष्ट्र स्टेट ने Lokayukta की अपॉइंटमेंट की थी। उसके बाद although Odisha has pass act in this regard in the 1970, it came into force only 1983। Orissa ने इससे पहले, महाराष्ट्र से पहले एक्ट पास किया था, बट ये एक्चुअली ऑन फोर्स कब आया, मतलब ये लागू कब हुआ, 1983 में हुआ। तो टेक्निकली महाराष्ट्र में सबसे पहले लोक आयुक्त का ऑफिस हुआ था, उसके बाद उड़ीसा में हुआ था। 2013 में, 2013 में 18 स्टेट और 1 यूनियन टेरिटरी इन्होंने लोक आयुक्त का जो ऑफिस है उसका गठन किया है। मतलब टोटल सारे लोगों ने नहीं किया है, सारे स्टेट गवर्नमेंट ने, समझ रहे। तो यहाँ पे देखिए Lokpal जो होता है वो सेंट्रल लेवल पे होता है, लोक आयुक्त जो है वो State लेवल पे होता है। Lokpal and Lokayukta, तो Lokpal would deal with the complaints against the minister and secretary at the central and state level, whereas Lokayukta deal with the complaints against the other specified higher official. जो स्पेसिफाइड हायर ऑथर ऑफिशियल है हर कोई स्टेट में, उनसे रिलेटेड अगर कोई करप्शन के एलिगेशन है तो उसको डील करता है, इंक्वायरी करता है, इन्वेस्टिगेशन करता है Lokayukta. Judiciary is outside the purview of the Lokpal and judiciary is outside the purview of Lokpal and Lokayukta. मतलब देखो कितनी बड़ी बात है, जुडिशरी इंटरफेयर नहीं कर सकती भाई साहब। मतलब लोक आयुक्त और Lokpal के चक्कर में अगर कोई फंस गया तो जो सुप्रीम कोर्ट में गुहार लगाने के नहीं जा सकता कि हमें ये, ये हमारे साथ गलत करे, हमें आप सजा ये करो, समझ रहे क्या? अपील लेके नहीं जा सकता किसी, कोई भी मर्सी पिटिशन लेके नहीं जा सकता सुप्रीम कोर्ट में इनके खिलाफ। किसी को अगर कोई ये, अगर कोई सजा देते हैं तो उसके खिलाफ नहीं जा सकते सुप्रीम कोर्ट में, समझ गए। स्ट्रक्चरल वेरिएशन देखो यहाँ पे, स्ट्रक्चरल वेरिएशन मतलब क्या है, Lokpal का जो बिल है ना, लोक आयुक्त, सॉरी लोक आयुक्त जो है ना, वो सारे उनका ऑफिस जो है लोक आयुक्त हर एक स्टेट में एक जैसा नहीं। तो स्ट्रक्चरल वेरिएशन देखो यहाँ पे लिखा हुआ है क्या है, structural of the Lokayukta is not same in the all the state, सारे स्टेट में सेम नहीं है। Some state have created only Lokayukta, कुछ स्टेट में क्या है लोक आयुक्त क्रिएट किया है। There are still other state जिन्होंने designated office as a Lokpal, काफ़ी स्टेट ऐसे उन्होंने Lokpal का ही ऑफिस ये किया है, उन्होंने ये नहीं किया है। The state which has not created the institution of Lokayukta, ऐसे कुछ कुछ ऐसे स्टेट है जिन्होंने अब तक लोक आयुक्त का ऑफिस नहीं खोला है, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, तमिलनाडु, त्रिपुरा एंड वेस्ट बंगाल। इन्होंने अभी तक Lokpal का ये नहीं खोला है, लोक आयुक्त का ऑफिस नहीं खोला है। इसका मतलब Lokpal तो एक ही होता है हमारे देश में सेंट्रल लेवल पे, पर अगर आपको क्वेश्चन आता है कि Lokayukta is the same to all the state and all the states have appointed the Lok office of Lokayukta, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर एक स्टेट में उनका वेरिएशन अलग है, डेफिनेशन अलग है, और सारे स्टेट ने लोक आयुक्त का ऑफिस मतलब लोग उसको अपॉइंट नहीं किया है। स्ट्रक्चरल वेरिएशन देखो सारे के सारे स्टेट में एक जैसा नहीं है। Some state like Rajasthan, Karnataka, Andhra Pradesh, Maharashtra have created the Lok Lokayukta as well as the Uplokayukta, while some other state Bihar, Uttar Pradesh and Himachal Pradesh have created only Lok only Lokayukta. मतलब कुछ ऐसे स्टेट है जिन्होंने लोक आयुक्त, उप लोक आयुक्त भी अपॉइंट किया है, और कुछ कुछ ऐसे जिन्होंने सिर्फ लोक Lokpal लोक आयुक्त अपॉइंट किया। इसका मतलब स्ट्रक्चर जो है लोक आयुक्त का हर एक स्टेट में एक जैसा नहीं है, वो अलग अलग है। Still other state like Punjab, Orissa that have designated officials as Lokpal. देखो कुछ कुछ ऐसे स्टेट्स है, देखो still other states like Punjab, Orissa that have developed office designated officials as a Lokpal, Lokpal जैसे उन्होंने किया है। This pattern was not suggested by A R C in the states. A R C commission ने स्टेट के लिए नहीं सजेस्ट किया था, इसके लिए किया था। अब यहाँ पे देखा अपॉइंटमेंट, लोक आयुक्त की अपॉइंटमेंट कैसे होती है। Lokayukta and Uplokayukta are appointed by the governor of state. Central level पे Lokpal कौन अपॉइंट करता है? Lokpal अपॉइंट किया जाता है हमारे देश के जो प्रेसिडेंट of India है उनके द्वारा। उसी तरह स्टेट लेवल पे लोक आयुक्त एंड उपलोक आयुक्त उसकी अपॉइंटमेंट की जाती है गवर्नर ऑफ स्टेट द्वारा। While appointing the governor consult with the governor is the most, While appointing the governor in the most of the state consult appoint, जब Lokpal Lokayukta के अपॉइंटमेंट करते टाइम जो गवर्नर होते हैं उस स्टेट के वो कंसल्ट करते हैं किसके साथ, chief justice of state high court, जो स्टेट का हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस के साथ, and leader of opposition in state legislative assembly. हर एक स्टेट में जो अपोजिशन लीडर है, अगर कोई स्टेट है, महाराष्ट्र, जैसे महाराष्ट्र स्टेट है, अगर महाराष्ट्र स्टेट में Lokayukta की अगर अपॉइंटमेंट करनी तो कौन, जो गवर्नर होते हैं स्टेट के वो किसके साथ कंसल्ट करेंगे, वो जो उस महाराष्ट्र में जैसे बॉम्बे हाईकोर्ट है, बॉम्बे हाईकोर्ट के जो स्टेट का हाईकोर्ट है उनका उस हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ। और दूसरी चीज़ जो लीडर ऑफ अपोजिशन, जैसे अभी फिलहाल कौन है, फिलहाल फडणवीस है, वो यहाँ पे लीडर ऑफ अपोजिशन है, उनके स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, उनके साथ क्या करेंगे, कंसल्ट करेंगे, समझ गए। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे देख लिया कि जो स्टेट में Lokayukta की अपॉइंटमेंट की जाती है वो कौन किया करते हैं, पहला क्वेश्चन गवर्नर ऑफ स्टेट, उस स्टेट के गवर्नर करते हैं, और वो करते टाइम अपॉइंटमेंट करते टाइम दो बंदे से कंसल्ट करते हैं। पहला कौन होता है, chief justice of state high court, और दूसरा होता है leader of opposition in state legislative assembly, समझ गए। चलिए फिर आगे चलते हैं। आगे क्या है, क्वालिफिकेशन। अगर कोई बंदा है उसको अगर Lokayukta का पोस्ट पे अपॉइंट किया जा रहा है तो उसका क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, देखो यहाँ पे judicial qualification are prescribe for the Lokayukta in some state. कुछ स्टेट ऐसे वहाँ पे क्वालिफिकेशन दिया गया है, जैसे उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा, कर्नाटका एंड आसाम। इस स्टेट में एक स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन दिया है कि ये पढ़ा लिखा या इतना एक्सपीरियंस हुआ बंदा ही Lokayukta बन सकता है। पर कुछ ऐसे स्टेट जैसे बिहार, महाराष्ट्र और राजस्थान, यहाँ पे कोई क्वालिफिकेशन दिया नहीं गया है, ये सरकार के मन मर्जी पे कि किसको अपॉइंट करना है या गवर्नर की, समझ गए। अब बंदे को चलो हमने देख लिया गवर्नर अपॉइंट करता है, उसको स्टेट हाईकोर्ट का जो ये स्टेट का हाईकोर्ट का जज है उसके साथ कंसल्ट करता है या, या नहीं नहीं उसके साथ तो क्या करता है करता है leader of opposition in state legislative assembly उनके साथ भी कंसल्ट करता है। ये तो हमने देख लिया। पर भाई साहब Lokayukta को अपॉइंट करने के बाद उसका टर्न टेन्योर कितना होता है, देखो एक तो पाँच साल या सिक्सटी फाइव ईयर, जो भी अर्लियर विच एवर अर्लियर, मतलब कोई बंदा है उसको अगर अपॉइंट किया, उसका एज अगर कितना है सिक्सटी टू ही, तो वो सिक्सटी सेवन तक काम नहीं करेगा, वो सिक्सटी फाइव में रिटायर हो जाएगा क्योंकि एज कंप्लीट हो रहा है। या कोई बंदा है वो अगर फिफ्टी फाइव में अपॉइंट करते तो वो साठ तक काम कर सकता है क्योंकि ड्यूरेशन पाँच साल का है और उसका एज सिक्सटी फाइव नहीं हुआ है, समझ गए। जो भी जल्दी हो जाए तब उतना वो काम कर सकता है। और जो भी बंदा Lokayukta बनता है उसके बाद he is not eligible for appointment for second term, second term के लिए वो अपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं है, समझ गए। उसके बाद जुरिडिक्शन एंड इन्वेस्टिगेशन, जो Lokpal है, ऑफिस ऑफ Lokpal है, ये इनका जुरिडिक्शन कहाँ है, ये कहाँ कहाँ तक काम कर सकते हैं, कहाँ तक, देखो यहाँ पे there is no uniformity regarding the jurisdiction of Lokayukta in the state, in all the state, ऐसा कोई जुरिडिक्शन दिया गया नहीं, नो, मतलब जो हर एक स्टेट ना, हर एक स्टेट में जो जुरिडिक्शन वो अलग अलग है, ऐसा कोई यूनिफॉर्म कॉमन जुरिडिक्शन नहीं दिया गया है। देखो the following points can be noted in this regard, नीचे तो ये जो पॉइंट है हम उसको एक बार समझने की कोशिश करते हैं। इसका मतलब इनका बोलना क्या है कि हर एक स्टेट में जुरिडिक्शन जो है, इनका जो कार्य क्षेत्र है, जो लिमिटेशंस आती है Lokayukta पे, वो अलग अलग है, हर जगह सेम नहीं। देखो the chief minister included with the jurisdiction of Lokayukta, कुछ ऐसे स्टेट है जिसमें जो चीफ मिनिस्टर है वो भी Lokayukta की निगरानी में आते हैं, मतलब अगर उनके भी, उनके भी, उन पे भी अगर एलिगेशन लगता है लोग करप्शन का, तो Lokayukta उनको भी पकड़ सकता है। ऐसे कौन से कौन से स्टेट है, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश एंड गुजरात। ये जो स्टेट है ना, इन स्टेट में Lokayukta के जुरिडिक्शन पर चीफ मतलब उनका चीफ मिनिस्टर पे भी ये जुरिडिक्शन मतलब चीफ मिनिस्टर का ऑफिस भी इनके कंट्रोल में आता है, अंडर आता है। अगर इनको लगता है कि भाई साहब ये चीफ मिनिस्टर ने भी झोल किया है तो उसको भी ये इंक्वायरी कर सकते हैं, बिठा सकते हैं। बट कुछ ऐसे स्टेट है उन्होंने जो चीफ मिनिस्टर है उसको इसके दायरे से बाहर रखा है, मतलब चीफ मिनिस्टर पे इंक्वायरी नहीं कर सकते। ऐसे कौन से कौन से स्टेट है, देखो महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है, राजस्थान है, बिहार है और उड़ीसा है। उसके बाद यहाँ पे देखिए the minister and higher civil servant, minister या हायर सिविल सर्वेंट है are included in the purview of Lok Sabha, sorry Lokayukta in the almost all the state. सारे के सारे जो स्टेट ना, सारे स्टेट में मिनिस्टर और हायर सिविल सर्वेंट है ना, वो लोग Lokpal के, Lokayukta के अंडर आते हैं। देखो महाराष्ट्र में क्या पता है क्या, महाराष्ट्र में तो उससे ज़्यादा बढ़कर है। महाराष्ट्र में फॉर्मर मिनिस्टर और फॉर्मर सिविल सर्वेंट, मतलब कोई बंदा है वो आई ए एस रिटायर हो चुका है, आई ए एस था, कलेक्टर था वो, वो रिटायर हो चुका है, दस साल हो चुके हैं, बट अगर उसकी कोई फाइल खुलती है जिसमें पकड़ा जाता है करप्शन में, तो उसके, उसको भी Lokpal, Lokayukta जो है उस पर धाड़ मार सकता है, उसको पकड़ सकता है, उस पर इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। समझ गए आप? इसका मतलब सारे मिनिस्टर, सारे के सारे मिनिस्टर और सारे सिविल सर्वेंट, सारे के सारे आई ए एस I P S हर एक स्टेट में, वो किसके अंडर प्रिव्यू में आते हैं? ये प्रिव्यू में आते हैं Lokayukta के, मतलब Lokayukta से उनको डरना चाहिए। जो भी UPSC की, की तैयारी कर रहा है उसने समझ लेना है कि भाई साहब करप्शन करेगा तो एक ही बंदा है जो हमें पकड़ सकता है, वो है Lokayukta हर एक स्टेट में। समझ गए? आगे आगे देखिए, the member of state legislature, हर एक स्टेट में स्टेट लेजिस्लेचर के जो मेंबर है, मतलब एम एल ए, आमदार जो होते हैं, जो हर एक स्टेट में होते हैं, क्या बोलते हैं, विधायक, वो विधायक जो है हर एक स्टेट में नहीं, एक्चुअली आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश और आसाम, ये जो स्टेट है, इस स्टेट में जो विधायक है, जो एम एल ए, वो भी स्टेट Lokayukta के जुरिडिक्शन के अंदर आते हैं। The authority of local bodies, corporation, companies and societies, जो कॉर्पोरेशन होते हैं, लोकल बॉडीज होती है, सोसाइटीज होती है, कंपनीज होती है, ये भी Lokayukta के जुरिडिक्शन में आते हैं काफ़ी स्टेट में। मतलब लोकल बॉडी जो है, बॉम्बे जो है बी एम सी, समझ रहे हैं क्या, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन जो है बॉम्बे का, अगर आपको लगता है, किसी को लगता है कि उधर एक ऑफिसर है, समझ गए, जैसे तुकाराम मुंडे, अब तुकाराम मुंडे कहाँ पे थे, अभी नागपुर में, नागपुर में वो क्या है, वो सी ई ओ है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है वो, कहाँ पे, नागपुर महानगर पालिका। तो अगर वो भी करप्शन करता है कल, तो उसको कौन पकड़ेगा पता है क्या, वो इसके जुरिडिक्शन में आता है Lokpal के, Lokayukta के, तो Lokayukta उसको पकड़ सकता है। वो बात अलग है कि वो करप्शन करता नहीं, अब क्या पता नहीं करता होगा वो, समझ गए। तो एग्जाम्पल दे रहा था मैं जस्ट आपको, समझ गया। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे ये जुरिडिक्शन जो है वो भी देख लिया कि Lokayukta का जुरिडिक्शन क्या क्या है। आगे देखते हैं सात नंबर का पॉइंट जो है अदर फीचर्स। वो अदर फीचर्स क्या है, देखो प्रेजेंटली एनुअल जो ये जो है Lokpal, Lokayukta सॉरी, ये क्या करते हैं एनुअली ना उनका जो परफॉर्मेंस का जो रिपोर्ट है वो प्रेजेंट करते हैं गवर्नर को। मतलब साल भर में इन्होंने क्या काम किया, क्या परफॉर्मेंस दिया इन्होंने, ये गवर्नर को रिपोर्ट करते हैं। उसके बाद governor places this report along with the explanatory memorandum before the state legislature. हर एक स्टेट लेजिस्लेचर होता है, हर एक स्टेट की जो विधानसभा विधान परिषद जो होता है उसके सामने उस स्टेट के गवर्नर ये जो रिपोर्ट है Lokayukta की उसको एक्सप्लेनेटरी मेमोरेंडम एक्सप्लेन करके पूरा उस रिपोर्ट को वहाँ पे रखा जाता है। Lok Ayukta is responsible to the state legislature. Lok Ayukta किसको रिस्पॉन्सिबल है? स्टेट लेजिस्लेचर को रिस्पॉन्सिबल है, गवर्नर को, गवर्नमेंट को नहीं, ना गवर्नर, गवर्नर को ही। क्वेश्चन आएगा कि आपको स्टेटमेंट देंगे वो, Lokayukta is responsible to governor. आपको लगेगा भाई गवर्नर को, गवर्नर इसको अपॉइंट करता है, ये रिपोर्ट भी गवर्नर को करता है, इसका मतलब ये रिस्पॉन्सिबल रिपोर्ट गवर्नर को करनी, रिस्पॉन्सिबल गवर्नर को नहीं, रिस्पॉन्सिबल स्टेट लेजिस्लेचर को है वो, समझ गया आप? तो जैसे कि कोई टीचर है, टीचर अगर रिपोर्ट प्रिंसिपल को करता है, प्रिंसिपल को रिपोर्ट करता है वो, पर रिस्पॉन्सिबल प्रिंसिपल को नहीं, वो, वो इंस्टीट्यूट को रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि वो सारा पेमेंट उसको इंस्टीट्यूट कर रही है, समझ गए, उसको जवाब दी इंस्टीट्यूट को देनी, एक बंदे को नहीं देनी। तो वही चीज़ है यहाँ पे देखो। उसके बाद क्या है, takes the help of state investigating agency for conducting the inquiries. जो Lokayukta होता है ना, वो स्टेट इन्वेस्टिगेटिंग, इन्वेस्टिगेटिंग जो एजेंसी उनकी हेल्प ले सकती है, किस लिए, इन्वेस्टिगेशन के लिए। उसके बाद can Lokayukta can call relevant files and documents from the state government departments. अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट जो, जो डिपार्टमेंट्स हैं उनसे रिलेवेंट फाइल एंड डॉक्यूमेंट ले सकती है इन्वेस्टिगेशन के लिए। ये भी पावर है किसके पास, Lokayukta के पास। और उसके बाद recommendation made by the Lokayukta are only advisory, not binding to on the state government. अगर Lokayukta स्टेट गवर्नमेंट को अगर कोई रिकमेंडेशन दे रहा है तो वो रिकमेंडेशन स्टेट गवर्नमेंट पे निर्भर करता है। अगर उन्होंने मान ली तो मान ली, बट उनके ऊपर वो फोर्स नहीं, बाइंडिंग नहीं, ओनली एडवाइजरी। एडवाइजरी मतलब उनने एज एडवाइस है, उसको डायरेक्ट नहीं मान सकते वो, समझ गए, मानना है तो मानेंगे या नहीं मानेंगे। तो इस तरीके से हमने देखो Lokayukta जो था उसमें Lokayukta क्या होता है, उसका हर एक स्टेट में कैसे स्ट्रक्चर वेरिएशन है, उसके अपॉइंटमेंट कैसे स्टेट ऑफ गवर्नर जो होते हैं हर एक स्टेट को वो अपॉइंट करते हैं, और वो अपॉइंट करते टाइम कंसल्ट करते हैं जो, जो जज होते हैं हाई कोर्ट के उसके साथ, मतलब चीफ जस्टिस जो होते हैं हाई कोर्ट के, उस हाई कोर्ट उस, उस गवर्नमेंट उस स्टेट के हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते हैं उसके साथ कंसल्ट करते हैं, and leader of opposition in state legislative assembly, ये भी हमने देखा। उसका क्वालिफिकेशन हमने देखा, कुछ स्टेट में क्वालिफिकेशन कुछ में नहीं है। टेन्योर हमने देखा पाँच साल या सिक्सटी फाइव ईयर जो भी विच एवर अर्लियर। उसके बाद उसका जुरिडिक्शन देखा हमने और अदर फीचर्स देखे। और सबसे इंपॉर्टेंट उसमें हमने चीज़ देखी कि जो ऑफिस ऑफ Lokayukta थी वो रिस्पॉन्सिबल है स्टेट लेजिस्लेचर को, ना कि गवर्नमेंट को, ना गवर्नर को, समझ गए। तो इस तरीके से हमने आज का जो हमारा लेक्चर उसमें Lokpal और Lokayukta ये दोनों के दोनों ऑफिस जो है उसको बहुत डिटेल में देखा। और इसी तरीके से हमने हमारा जो Non Constitutional Bodies है इसका जो आठ नंबर नौ नंबर का चैप्टर है इसको भी यहाँ पे कंप्लीट किया। और इसी तरीके से हमने हमारा पॉलिटी का आठ नंबर का जो यूनिट है नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी इसको खत्म कर दिया यहाँ पे, समझ गए। अब ये दो बाकी है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, हम लगा तो एक एक लेक्चर में इसको खत्म कर दिए, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन वेश्चन कुछ आते नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी सब बाकी सारे के सारे इंपॉर्टेंट थे, समझ गया। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you so much and enjoy.